नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं हूं prasann mishra और द हिन्दू के दैनिक hindi अनुवाद में आपका स्वागत है। तो आज है 8 जनवरी 2017। तो आइए शुरू करते हैं। पहले पेज पे एक खबर है कि सूरीनाम के जो उपराष्ट्रपति हैं भारत आए हुए हैं और उन्होंने भारत को कहा है कि कुछ टेक्नोलॉजी हस्तांतरण उन्हें सूरीनाम को करना चाहिए। सूरीनाम के संबंध में आगे जो खबर है वो अंदर के पेज में मैं आपको विस्तार से बताऊंगा। आगे यहाँ पर लिखा हुआ है कि as election commission seeks भी गवर्नमेंट का बजट सेशन, जैसे ही चुनाव आयोग ने दृष्टिकोण यानी कि उनका मत मांगा सरकार का, तो वैसे ही सरकार ने अपना बजट सेशन का ऐलान कर दिया। तो यहाँ पर दोस्तों ये कहा गया है कि अभी जो बजट सेशन को इकतीस बजट सत्र को 31 जनवरी से शुरू करने की बात कही जा रही है, तो उसको लेकर के विपक्ष ने कुछ आपत्तियां दर्ज की थीं और विपक्ष ने चुनाव आयोग को एक याचिका दी थी कि इससे 5 राज्यों में होने वाले चुनाव पर असर पड़ सकता है। तो चुनाव आयोग ने कैबिनेट सचिव को एक नोटिस दिया था कि आप इस पर तुरंत हमें जवाब दें। तो हालांकि इससे पहले कि 10 जनवरी को कैबिनेट सचिव कोई उन्हें जवाब देते, क्योंकि 10 जनवरी तक की ही तारीख दी थी उन्हें चुनाव आयोग ने, उसके पहले ही सरकार ने घोषित कर दिया कि चूँकि जो बजट है तो वो देश के लिए अपरिहार्य है, तो उसको टाला नहीं जा सकता है। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि यहाँ पर राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी के द्वारा लोकसभा के सत्र के लिए जो अधिसूचना जारी होती है वो जारी कर दी गई है, यानी कि अब लगभग लगभग यह असंभव हो चुका है कि 31 जनवरी से शुरू होने वाला बजट सत्र टले। इसके लिए अब फिर से नई अधिसूचना राष्ट्रपति को जारी करनी पड़ेगी अगर चुनाव आयोग इसको नहीं मानता है तो। यहाँ पर चूँकि कांग्रेस ने ये एक दलील दी थी कि 2012 में जो असेंबली इलेक्शंस यानी कि विधानसभा के चुनाव हुए थे कुछ राज्यों में, तो वहाँ पर उन्होंने अपने बजट को मुलतवी किया था, यानी कि उसको टाला था कुछ दिनों के लिए जब तक चुनाव नहीं हो गया था। तो उस आधार पे भाजपा को भी ऐसा करना चाहिए, हालांकि भाजपा करता है कि नहीं वो देखा जाएगा। यहाँ पे एक खबर है, जानने लायक कुछ नहीं है, सिर्फ इतना जानना है कि Indian Council of Historical Research की यानी कि आई सी एच आर क्या है, तो उस पर कभी छोटा सा आपको एक वीडियो बना के मैं आपको दे दूंगा। यहाँ पे एक छोटी सी खबर छपी हुई है, जो दिल्ली में रहते हैं तो उनको बता दूं कि प्रगति मैदान में विश्व पुस्तक मेला लगा हुआ है, तो वो जा सकते हैं। एक अन्य खबर है, हालांकि बहुत महत्वपूर्ण तो नहीं है, यहाँ पे लिखा हुआ है kissing prank under police lens, यानी कि यहाँ पे दिल्ली में एक लड़का था तो कनॉट प्लेस में जा जा करके लड़कियों को चूम करके भाग जाया करता था और उसकी वीडियो बना लेता था और उसको यूट्यूब पे डाल देता था, जिससे कि उसको बहुत सारे व्यूज़ और लाइक्स वगैरह मिलें। तो इस चक्कर में पुलिस में उसकी रिपोर्ट हो गई है, तो अब पुलिस ने उसके ऊपर अपना रडार छोड़ दिया है, यानी कि अब पुलिस धर लेगी उसको कुछ दिन बाद। और जो इसकी आईडी चैनल का नाम था क्रेजी सुमित, तो अब बेचारे का जो क्रेज़ है तो उसका क्या होगा ये तो भगवान ही जाने।
तो दोस्तों, मैं आपको आगाह करूँगा कि आप कभी भी भूल करके भी ऐसे बेवकूफ़ी भरे काम मत कीजिएगा। यहाँ पे लिखा हुआ है कि मानवाधिकार आयोग ने छत्तीसगढ़ सरकार को सेक्सुअल असॉल्ट यानी कि यौन पुलिस के द्वारा यौन प्रताड़ना पर एक नोटिस भेजा है। तो ये खबर आई थी कि छत्तीसगढ़ के आदिवासी बहुल इलाके में 16 आदिवासी कन्याओं के साथ पुलिस ने कुछ गलत काम किए हैं, कुछ जातियाँ की हैं और उसके वजह से राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ने ये कहा है कि ये राज्य सरकार की ज़िम्मेदारी है कि वो अपने सुरक्षा बलों को नियंत्रण में रखें। और उसके लिए उन्होंने कहा है कि क्यों ना ऐसा किया जाए कि राज्य सरकार को आदेश दिया जाए कि वो सैंतीस लाख रुपए उन सोलह पीड़ितों को दे, जिसमें तीन लाख रुपए जितनी बलात्कार की पीड़िताएँ हैं, दो लाख रुपए जिनको यौन प्रताड़ना दी गई है और पचास हज़ार रुपये जिनको पीटा गया है। तो ये तो अक्सर देखा जाता है कि इन इलाकों में कई बार इस तरह की घटनाएँ घट जाती हैं, तो उन सबसे निपटने के लिए सरकार को कुछ तो ध्यान देना ही होगा। यहाँ पे एक छोटी सी खबर है कि जो पुडुचेरी के उपराज्यपाल किरण बेदी और वहाँ के जो सीएम यानी नारायण स्वामी हैं, तो उनके बीच थोड़ी सी खींचतान हो गई है। तो खींचतान किस बात को लेकर के हुई है कि हालाँकि ये दिल्ली जैसे ही कुछ कुल मिला के हालात बनने वाले हैं मेरे ख्याल से आगे चल के। वहाँ पे कोई सरकार ने एक सर्कुलर जारी किया था और उस सर्कुलर को उपराज्यपाल ने खारिज कर दिया। और साथ ही उसके बाद एक छोटी सी घटना हो गई कि उपराज्यपाल का एक व्हाट्सएप ग्रुप था, उसमें एक अधिकारी ने कुछ अनावश्यक वीडियो पोस्ट कर दिया, जिसकी वजह से किरण बेदी नाराज़ हो गई और उसको सस्पेंड कर दिया। तो जिस बात को लेकर के थोड़ी सी बात बढ़ गई है, तो देखते हैं अब आगे चल के इसमें क्या होता है। इसमें अगर कोई संवैधानिक संकट आएगा तो मैं आपको ज़रूर बताऊँगा कि इसमें क्या है। यहाँ पे लिखा हुआ है कि Gujarat will be defence services hub, यानी कि रक्षा सेवाओं के लिए गुजरात को केंद्र बनाया जाएगा, तो उससे कुछ बहुत लेना देना नहीं। यहाँ पर है aero space and defence policy 2016, यानी कि एरो स्पेस और रक्षा नीति 2016 क्या है ये आपको जानना चाहिए। और यहाँ पर एक चीज़ जाननी चाहिए कि एक गुजरात में तैयार किया जा रहा है Gujarat international finance tech city है, जिसे गिफ्ट सिटी कहा जा रहा है। तो गिफ्ट सिटी करके कहीं पर पूछा जा सकता है, खासकर किसी स्टेट पीएससी में पूछा जा सकता है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि search operation at Jharkhand mines start, यानी कि झारखंड की खदानों में जो सर्च ऑपरेशन लोगों को ढूँढने के लिए ऑपरेशन चल रहा था वो रोक दिया गया है। झारखंड में एक खदान जो थी कोयले की वो धसक गई थी, जिसकी वजह से तकरीबन तेईस लोग उसमें लापता हो गए थे, शायद उनके बचने की संभावना अब कम है। तो आपको बस ये जानना है कि यहाँ पे राजमहल कहाँ पर है और ओपन कोल माइंस यानी कि खुली कोयला खदानें क्या होती हैं। आगे आते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है कि rain in Punjab Haryana raises hope of bumper wheat yield, यानी कि गेहूँ की पैदावार के लिए बहुत ज़्यादा आशाएँ बढ़ गई हैं पंजाब हरियाणा हरियाणा में थोड़ी सी बारिश के चलते। तो ये कहा जा रहा है कि पंजाब हरियाणा जो है तो वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा मतलब कि पर्याप्त मात्रा में बारिश हुई है, जो कि वेस्ट वेस्टर्न डिस्टर्बेंस यानी कि पश्चिमी विक्षोभ के चलते हुई। तो आपको सिर्फ इतना जानना है कि पश्चिमी विक्षोभ क्या है। तो ये मैं आपको एक छोटा सा वीडियो बना के दे दूँगा इस चीज़ का। यहाँ एक महत्वपूर्ण खबर है कि आप ये जानें कि बेडाक्विलिन क्या होती है। तो बेडाक्विलिन एक दवा होती है जो कि टीबी के इलाज में काम आती है। अब जो टीबी यानी कि यक्ष्मा यानी कि क्षय रोग जो होता है तो ये दो प्रकार का होता है। एक तो साधारण क्षय रोग होता है जिसे टीबी कहते हैं, दूसरा क्षय रोग होता है जिसे M D R T B यानी मल्टी ड्रग रेजिस्टेंस ट्यूबरकुलोसिस कहते हैं, यानी कि बहु औषधीय प्रतिरोधी ट्यूबरकुलोसिस। तो ट्यूबरकुलोसिस यानी टीबी, ये ऐसा टीबी होता है जो कि आमतौर पे साधारण दवाइयों से ठीक नहीं होता है। तो मैं आपको ये बता दूँ कि जब भी आप कोई दवा बहुत ज़्यादा लेते हैं तो कई बार आपका जो शरीर है तो वो उसके प्रति प्रतिरोधक हो जाता है, यानी कि वो दवा फिर आप पे असर नहीं करती है। तो कई बार जो टीबी की जो खास दो दवाएँ हैं, जिनमें से एक का नाम है आइसोनायाजिड और दूसरे का नाम है रिफैम्पिन। तो आमतौर पे टीबी के इलाज के लिए यही दो दवाएँ दी जाती हैं, पर कई बार कई लोगों में इसके प्रति प्रतिरोधक क्षमता विकसित हो जाती है और ये दोनों दवाएँ फिर काम नहीं करती। तो इसलिए उनको ठीक करने के लिए जो दवा इस्तेमाल की जा की जाती है उसका नाम है बेडाक्विलिन। तो ऐसी स्थिति में क्या है कि भारत सरकार ने ये किया है कि बेडाक्विलिन जो है तो उसके मार्केट में प्रवाह को बहुत कम कर दिया है। उसके पीछे वजह ये है कि अगर आप बेडाक्विलिन भी ज़्यादा लेंगे तो वो भी आपके उस प्रति प्रतिरोधक हो जाएगी, यानी कि फिर आप उससे भी ठीक नहीं होंगे। तो फिर उसके बाद कोई दवा है ही नहीं कि जो आपको ठीक कर सके। तो ऐसी स्थिति में सरकार का भी ये प्रयास है कि उनकी तरफ से दवा इतनी ज़्यादा ना आए मार्केट में कि लोग उसे बहुत ज़्यादा ले करके फिर इतने रेजिस्टेंट हो जाएँ कि फिर वो कभी ठीक ही ना हो पाएँ। तो हालाँकि ये लेख इसलिए लिखा गया था, उनका कहना था लेखिका का कि ये ठीक नहीं है कि सरकार ने ये दवा का प्रवाह कम कर दिया है, जिसकी वजह से बहुत सारे M D R T B के जो मरीज़ हैं वो ठीक नहीं हो पा रहे हैं। तो इस पर देखिए आगे सरकार क्या करती है। यहाँ पे एक महत्वपूर्ण खबर है जो बायोलॉजी से है कि हाइडिंग इन द लंग्स यानी कि फेफड़ों में छुपा हुआ। ये कहा गया है कि जो इबोला वायरस है तो उसकी जो प्रतिकृति है लगातार बनती रहती है, यानी कि उसका जो प्रतिचित्रण है यानी एक वायरस से दूसरे वायरस का बनना, तो ये देखा गया है कि जो लोग इबोला से ठीक हो रहे हैं तो उनके फेफड़ों में वो प्रक्रिया लगातार जारी है, यानी कि इबोला के वायरसों का प्रतिचित्रण वहाँ पे लगातार होता जा रहा है। तो यहाँ पे जो अगली बात ये कही गई है वो ये कही गई है कि आमतौर पे पहले जो पाया जाता था कि जो इबोला वायरस है तो उसका फेफड़े में एक कोष्ठ यानी ककून होता है, तो वैसा कुछ भी खास पाया नहीं गया है। लेकिन ये कहा गया है कि that the lung simply provides the pro protective environment that allow RNA to linger longer than it did in the blood. यानी कि आमतौर पे जो आरएनए होता है तो वो रक्त में जितने समय तक रुकता है तो इबोला वायरस के फेफड़े में आने के कारण वो अपने सामान्य समय से ज़्यादा रुकता है। तो जिसकी वजह से क्या होता है कि मतलब कि जो भी होता हो मुझे नहीं पता उसके बारे में, वो तो बायोलॉजी डॉक्टर जानते होंगे। ये कहा गया है कि उसके बारे में वो स्टडी करेंगे और रिसर्च करेंगे। तो उनका सिर्फ ये कहना है कि जो आरएनए की उपस्थिति है तो वो फेफड़ों में कई महत्वपूर्ण स्थानों पे इबोला वायरस के प्रतिचित्रण को बढ़ा देती है। जो यहाँ पे लिखा मैंने आपको अनुवाद करके बता दिया, ज़्यादा इसके बारे में हालांकि मुझे भी नहीं पता, देखना पड़ेगा। आगे यहाँ पे खबर है कि श्रीलंका नेक्स्ट बिग फाइट। तो यहाँ पे एक और बीमारी के बारे में लिखा गया है, उसका नाम है सी के डी यू, यानी कि chronic kidney disease of unknown aetiology. तो क्रॉनिक का मतलब होता है चिरकालिक, जो बहुत लंबी बीमारियाँ होती हैं उनको क्रॉनिक बीमारियाँ कहते हैं। और इटियोलॉजी मतलब होता है, इसे हेतु विज्ञान हिंदी में कहते हैं, यानी कि किसी भी बीमारी से छुटकारा पाने या उसके इलाज का जो शास्त्र होता है इसे हेतु विज्ञान कहते हैं। यानी कि ऐसी चिरकालिक किडनी बीमारियां जिनका हेतु विज्ञान में कोई इलाज नहीं है, तो उनसे निपटने के लिए श्रीलंका सरकार ने बहुत ज़्यादा ही प्रयास किए थे, तो उसी का यहाँ पे बखान किया गया है। और जो एक महत्वपूर्ण चीज़ है वो ये जानिए कि जो विश्व स्वास्थ्य संगठन है तो उसने पिछले महीने श्रीलंका को मलेरिया मुक्त घोषित कर दिया है। हालांकि भारत अभी भी इस समस्या से बहुत ज़्यादा जूझ रहा है। यहाँ पर एक खबर थी, खबर ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन ये आपको जानना चाहिए कि इनकम टैक्स सेटलमेंट कमीशन यानी कि आयकर निपटारा आयोग I T C I T S C क्या है। तो दोस्तों इस तरह के छोटे-छोटे संस्थान अक्सर अखबारों में दिए रहते हैं, लोग इसका संज्ञान नहीं लेते और कई बार यही पूछ लिया जाता है और वहाँ पे जा कर के उनसे नहीं बनता। तो ऐसी छोटी चीज़ों पे आपको अक्सर संज्ञान लेना चाहिए और देखना चाहिए इंटरनेट में कि इसका क्या मतलब है, ये कौन से संस्थान है, किस विभाग के अंदर हैं, किस मंत्रालय के अंदर हैं, कैसे काम करते हैं, इनकी फंडिंग कैसे होती है, ये सब चीज़ें आपको देखने चाहिए। दाईं ओर एक खबर है कि बंगाल में विश्व बांग्ला यूनिवर्सिटी खोली जाएगी। तो ममता बनर्जी जी का ये कहना है कि वो रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा खोली गई विश्व भारती यूनिवर्सिटी की ही तर्ज पर विश्व बांग्ला यूनिवर्सिटी खोलेंगी। कोई खास काम बात नहीं है। यहाँ पे लिखा है anger raging Kashmir से सिन्हा पैनल। तो यशवंत सिन्हा की नेतृत्व में एक पैनल बनाया गया था जो कश्मीर जाकर के इस बात की जांच पड़ताल कर रहा था कि वहाँ पे जो लोगों में गुस्सा है वो क्यों है और वो कैसे शांत हो सकता है। तो उन्होंने अपनी जो दूसरी यात्रा की थी, दूसरी विजिट की थी, तो उसका कंपाइलेशन उन्होंने बना करके, यानी कि उसकी रिपोर्ट उन्होंने बना करके दे दिया। और उन्होंने कहा है कि कश्मीरियों का ये मानना है कि भारत जो है तो उनकी समस्याओं को सही तरीके से समझना ही नहीं चाहता है। और उन्होंने ये कहा कि कश्मीरी ये मानते हैं कि भारत को कुछ ऐसा करना चाहिए ताकि वन टाइम पॉलिटिकल सेटलमेंट, यानी कि एक ही बार में कोई राजनीतिक समझौता हो जाए। अब हालांकि ऐसा हो पाता है कि नहीं हो पाता वो तो भविष्य की बात होगी। और उन्होंने ये भी कहा है कि जो कश्मीर के ग्रामीण क्षेत्र हैं वहाँ पर जो भारत विरोधी भावनाएं हैं वो शहरी क्षेत्रों से कुछ ज़्यादा ही हो गई हैं। तो दरअसल पे कश्मीर में इस समय आज़ादी की मांग बहुत ज़्यादा परवान चढ़ चुकी है और देखना है कि आगे चल के भारत इसमें इस गुस्से को शांत करने के लिए क्या कदम उठाता है। तो अगला है यहाँ पर India can emerge a super power Suriname. तो जो बाहर खबर थी मुख्य पेज पर छोटी सी वो यहाँ पर पूरी है कि दोस्तों सूरीनाम दक्षिण अमेरिका में एक देश है और यहाँ पर तीस फ़ीसद जो लोग हैं तो भारतीय मूल के हैं। वो कैसे हैं कि अठारह सौ तिहत्तर से लेकर के 1916 तक अंग्रेज़ों ने वहाँ पर खेतों में काम करने के लिए उत्तर प्रदेश और बिहार से कई लोगों को ले गए थे, जो कि बाद में वहीं पर बस गए। तो उन्हीं में से एक व्यक्ति हैं, उनका नाम है माइकल अश्विन आधीन, और वो अब वहाँ के उपराष्ट्रपति हैं। हालांकि उम्र छत्तीस वर्ष है, फिर भी उपराष्ट्रपति बन गए, यानी कि एक बड़ा अचीवमेंट है। तो वो यहाँ पे युवा प्रवासी भारतीय दिवस पे आए हुए थे और उन्होंने कहा था कि भारत में जो बदलाव आ रहे हैं तो उसकी वजह से भारत एक बहुत बड़ी आर्थिक और तकनीकी शक्ति बनता जा रहा है। और उनका ये कहना था कि जो भारतीय डायस्पोरा, तो भारतीय डायस्पोरा यानी भारतीय मूल के जितने भी लोग बाहर रहते हैं उसको भारतीय डायस्पोरा कहा जाता है। तो उन्होंने कहा था कि अगर भारतीय डायस्पोरा भारत के विकास में कुछ योगदान करता है तो इससे भारत और उस भारतीय डायस्पोरा को दोनों को ही फ़ायदा होगा। यहाँ पर उन्होंने कुछ महत्वपूर्ण बातें की, तो जैसे उन्होंने कहा role of diaspora youth in the, ये तो मतलब इसकी थीम थी जो युवा प्रवासी भारतीय दिवस है। यहाँ पर लिखा हुआ है urging to minimise monopoly in businesses. तो उन्होंने कहा कि ये बिजनेस में जो एकाधिकार है तो उसको कम किया जाना चाहिए और जो भारत है तो वो अब आगे चल के इसी तरीके का एक देश बन रहा है जो दुनिया में बैलेंस ऑफ पावर यानी कि आर्थिक क्षेत्र में शक्ति का संतुलन कायम करेगा। तो इसी तरह की कुछ सारी बातें थी और वो जो वहाँ की पुरानी बात थी तो मैंने आपको बता दी। यहाँ पे उन्होंने कहा है कि हालांकि हम अपनी जड़ों को नहीं भूले हैं और जब हम भारत से गए थे तो हम यहाँ से बहुत सारे औषधि पौधे और बहुत सारे पौधों के बीज और यहाँ के म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट यानी कि वाद्य यंत्र ले गए थे, जो कि वहाँ पे भी काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो चुके हैं। यानी कि उन्होंने अपनी संस्कृति सभ्यता को कुछ ना कुछ हद तक बचाया है जो भारत से गई थी। उसके बाद यहाँ पे है कि Putin directed campaign to discredit Clinton aide Trump, यानी कि पुतिन ने एक कैंपेन, एक अभियान चलाया है तो जिसमें उन्होंने हिलेरी क्लिंटन को डिस्क्रेडिट किया है और ट्रंप को समर्थन किया है। मतलब कि ये कहना है किसका चलाया था, मतलब कि अमेरिकी खुफिया एजेंसी जो है तो उन्होंने ये कहा है कि व्लादिमीर पुतिन ने एक ऐसा अभियान चलाया जिसकी वजह से हिलेरी क्लिंटन को घाटा हुआ और ट्रंप को फ़ायदा हुआ। और अभी तक आपको पता है कि ट्रंप इस बात से इनकार कर रहे थे, लेकिन एक रिपोर्ट आई है तो बड़ी बात यह है कि ट्रंप ने उसको रिपोर्ट को स्वीकार किया है, पर ये इस बात से इनकार किया है कि उन्हें कोई लाभ हुआ। उन्होंने कहा कि रशिया ने हैकिंग तो की है पर मुझे उससे कोई लाभ नहीं हुआ है। तो हैकिंग का मसला क्या है, अगर वीडियो छोटी लेंथ की रही तो मैं आपको पूरी बता दूंगा। यहाँ पे लिखा हुआ छोटी सी खबर है, पाक मिलिट्री को, Pak military courts to be wound up, यानी कि पाकिस्तान की कुछ सैन्य अदालतें जो हैं वो बंद की जाएंगी। तो पेशावर के हमले के बाद जिसमें तकरीबन डेढ़ सौ बच्चे मारे गए थे, तो पाकिस्तान ने एक मिलिट्री कोर्ट बनाई थी जिसने एक सौ इकसठ लोगों को मौत की सज़ा सुनाई थी। तो इसकी वजह से दुनिया भर में और पाकिस्तान में मानवाधिकार संगठनों ने इस बात की आलोचना की थी कि पर्याप्त रूप से जाँच पड़ताल नहीं हुई है और जो भी पकड़ में आया है उसको फांसी की सज़ा सुना दी गई है। तो इस वजह से पाकिस्तान के ऊपर दबाव था कि वो इस अदालत को बंद करे, तो ये अब बंद कर दी जाएगी ऐसा कहा जा रहा है।
दो छोटी खबरें हैं कि काबुल में फिर से 300 यूएस मरीन को तैनात किया गया है तो अशरफ गनी ने उनका स्वागत किया है। और ये कहा गया है कि जो पाकिस्तान के रिटायर्ड जनरल यानी राहिल शरीफ हैं तो उनतालीस देशों का एक आतंकवादी विरोधी दस्ता तैयार किया गया है, जिसके कि वो प्रमुख होंगे। बिजनेस पेज पर नीति आयोग के सीईओ ने अमिताभ कांत ने ये कहा है कि एटीएम और क्रेडिट कार्ड 2020 तक अप्रासंगिक यानी कि बेकार हो जाएँगे। तो नीति आयोग के जो सीईओ हैं तो उनका कहना है कि देश में जिस तरीके से कैशलेस इकॉनमी बढ़ रही है तो उसकी वजह से आगे चल के 2020 तक क्रेडिट कार्ड और एटीएम वगैरह कोई आवश्यकता नहीं पड़ेगी, क्योंकि लोग मोबाइल से ही सारा अपना भुगतान इत्यादि कर लिया करेंगे। तो देखिए ऐसा 2020 तक हो पाता है कि नहीं, हालाँकि इनका बड़ा दावा है। यहाँ पे उन्होंने एक बात कही, वहाँ से एक मुझे शब्द मिला, उन्होंने कहा था कि भारत की बढ़ती हुई अर्थव्यवस्था दुनिया के अर्थव्यवस्था के रेगिस्तान में एक ओएसिस यानी नखलिस्तान की तरह है। ओएसिस वो इलाका होता है जहाँ रेगिस्तान में पानी की एक छोटी सी झील होती है। तो आपको ये देखना है कि नखलिस्तान यानी ओएसिस कैसे बनता है, तो ये भूगोल की किताब में आप जाकर के ज़रूर देखें, हो सकता है कभी आ जाए। यहाँ पे लिखा हुआ है कि demonetisation hits Mudra loan disbursals, यानी कि विमुद्रीकरण यानी नोटबंदी से जो मुद्रा योजना थी तो उसके वितरण में काफ़ी ज़्यादा मुश्किलें आई, यानी कि उस पर असर पड़ा है। तो ये कहा गया था कि जो development and refinance agency Mudra जो एक माइक्रो यूनिट्स के लिए बनाई गई थी, यानी कि सूक्ष्म जो उद्योग हैं तो उनके वित्तीयन के लिए एक स्कीम बनाई गई थी, जो कि मुद्रा स्कीम थी। इस पर छोटा सा वीडियो बना के दूँगा। तो उसका जितना उनका लक्ष्य था वो उसको प्राप्त नहीं कर पाए हैं, मात्र अस्सी हज़ार करोड़ का ही लोन दे पाए हैं। हालाँकि उन्होंने ये कहा है कि 2017 में फिस्कल ईयर यानी कि राजकोषीय वर्ष 2017 में वो एक लाख अस्सी हज़ार करोड़ का लोन उससे देंगे। देखिए दे पाते हैं कि नहीं। इसके अलावा यहाँ पे कहा जा रहा है कि centre set to unveil scheme for women entrepreneurs, यानी कि महिला उद्यमियों के लिए केंद्र सरकार कोई योजना लॉन्च करने वाली है। अनवील का मतलब होता है पर्दा उठाना, यानी कि अंदर कोई योजना चल रही है जिसका पर्दा उठाया जाएगा। तो जब पर्दा उठेगा तो मैं आपको बताऊंगा कि वो योजना क्या है। यहाँ पे लिखा है टी एक्सपोर्ट्स में dip on Kenya's bumper crop, यानी कि कीनिया में चाय की बहुत ज़्यादा पैदावार हुई है, जिसकी वजह से हमारा जो चाय का निर्यात है वो कम हो सकता है। तो हुआ क्या है कि कीनिया में बहुत ज़्यादा उत्पादन से और साथ ही हमारे जो कुछ महत्वपूर्ण बाज़ार हैं चाय के, तो वहाँ पर कम चलती मांग से, मांग की कमी की वजह से हमारा जो निर्यात है वो कम हो जाएगा। यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण बातें जो कही गई हैं वो ये हैं कि चूँकि कीनिया में बहुत ज़्यादा पैदावार हुई है, उसकी सामान्य पैदावार से पचास फीसद ज़्यादा हुई है। साथ ही बांग्लादेश जो कि धीरे धीरे चाय की पैदावार करता जा रहा है और चाय का एक बड़ा उत्पादक बनता जा रहा है, तो इन दोनों देशों की वजह से हमारे चाय के मार्केट को थोड़ा सा नुकसान हो रहा है।
वहीं भारतीय चाय एसोसिएशन के अध्यक्ष ने कहा है कि चूँकि कीनिया में की बहुत ज़्यादा पैदावार की वजह से उनकी चाय की कीमत जो है बहुत ज़्यादा गिर गई है तो हम उसकी जो प्रतिस्पर्धा है नहीं कर पा रहे हैं और प्रतिस्पर्धा ना कर पाने के कारण हमारी जो चाय है वो अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार में बिक नहीं रही है। तो हमारे अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार जो मुख्य हैं वो यूके, यूएस और पाकिस्तान है, लेकिन अब यहाँ पर हमारी चाय की निर्यात थोड़ी सी कम हुई है। हालाँकि श्रीलंका का भी जो चाय का जो कि बहुत बड़ा मार्केट है तो वो इसकी वजह से प्रभावित हुआ है। अगली खबर है novel electrode for lithium batteries, यानी कि लिथियम बैटरियों के लिए एक आदर्श इलेक्ट्रोड का निर्माण किया है। तो आईआईटी मद्रास ने एक ऐसे इलेक्ट्रोड का निर्माण किया है जो कि बहुत ज़्यादा कारगर है। आईआईटी मद्रास के कुछ छात्रों ने और प्रोफेसर्स के गाइडेंस में मिलकर बनाया है। उनका ये कहना है कि हमने जो कंपोजिट बैटरी तैयार की है तो वो 1120 मिली एम्पियर आवर प्रति ग्राम के हिसाब से ऊर्जा को संचित कर सकती है, वो भी तब जबकि वो 10,000 बार चार्ज और डिस्चार्ज हो चुकी हो। तो ये एक बड़ी कामयाबी है उनकी। और साथ में उन्होंने ये कहा है कि इसके बारे में जो तकनीक है तो मैं आपको बता दूँ कि जो कार्बन नैनो ट्यूब होती है, जिसे कि हम सीएनटी कहते हैं, तो आमतौर पे जो बैटरी होती है तो उसके भीतर कार्बन नैनो ट्यूब होती है। तो जब बैटरी को चार्ज किया जाता है तो मटेरियल उस कार्बन नैनो ट्यूब के भीतर भर जाता है और जब बैटरी डिस्चार्ज होती है तो मटेरियल उसके बाहर निकलता है। तो आमतौर पे ये देखा गया है कि जब बैटरी चार्ज की जाती है तो जो मटेरियल कार्बन नैनो ट्यूब के अंदर जाता है तो बैटरी के डिस्चार्ज होने यानी कि उसका उपयोग करने पर बैटरी जब कमज़ोर होती है तो वो पूरी तरीके से उस कार्बन नैनो ट्यूब से बाहर नहीं आ पाता, यानी कि जितनी दक्षता उसकी होनी चाहिए वो नहीं हो पाती। तो इन्होंने क्या किया था कि कार्बन नैनो ट्यूबों को आंशिक रूप से अपशल्कित कर दिया था, यानी एक्सफोलिएशन, यानी कि उस पर हल्के हल्के कट्स लगा दिए थे। तो जिसकी वजह से ये हुआ था कि जो कार्बन नैनो ट्यूब्स थी तो उनसे पर्याप्त मात्रा में जो पदार्थ था वो चार्जिंग के बाद डिस्चार्जिंग के दौर में भी बाहर आता था, जिसकी वजह से जो बैटरी की दक्षता है वो बढ़ गई है। उनका कहना है कि हालाँकि हम आगे भी इस पर कुछ रिसर्च करना चाहते हैं और वो रिसर्च जो है तो वो सल्फ़र पर आधारित होगी और जो 1120 मैंने अभी बताया तो वो बढ़ करके 1675 मिली एम्पियर आवर प्रति ग्राम, यानी कि बैटरी के एक ग्राम में 1675 मिली एम्पियर आवर की ऊर्जा को संचित किया जा सकेगा। तो दोस्तों आपने देखा होगा कि आपका जो सामान्य मोबाइल होता है तो उसमें तकरीबन दो हज़ार, ढाई हज़ार, तीन हज़ार मिली एम्पियर आवर की बैटरी होती है। तो अब आप ये सोचिए कि वो उतनी बड़ी बैटरी होती है, पाँच दस बीस पचास ग्राम पता नहीं कितने की होती है, लिखा होता है, तो उसमें सोचिए कि दो हज़ार या तीन हज़ार मिली एम्पियर आवर की ताकत होती है। यहाँ पे प्रति ग्राम वो सोलह सौ पचहत्तर मिली एम्पियर आवर वो बनाने वाले हैं, तो यानी कि ये एक बहुत बड़ी उनकी वो अचीवमेंट हो सकती है। यहाँ पे China setting up highest altitude telescope close to LAC. तो जो एलएसी है तो उसके निकट चीन जो है अपनी दुनिया का सबसे ऊँचा टेलीस्कोप लगाने वाला है। तो एलएसी का यानी कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल। तो दोस्तों जो उन्नीस सौ बासठ का युद्ध हुआ था तो उसके बाद अक्साई चीन का इलाका जो था तो वो चीन ने कब्जा कर लिया था, तो वास्तविक सीमा हमारी बदल गई थी। तो जो अभी एक विवादित सीमा है भारत और चीन के बीच, तो उसी को हम कहते हैं लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल। और वहीं पर वो ये योजना को लगा रहा है। तो उसने ये कहा है कि हम इस टेलीस्कोप को तिब्बत के उस क्षेत्र में लगाएँगे। हालाँकि ये भी काफ़ी बड़ी टेलीस्कोप है और आपको पता होगा कि चीन ने अभी हाल ही में दुनिया की सबसे बड़ी रेडियो टेलीस्कोप बनाई थी, इसके बारे में यहाँ पे थोड़ी सी जानकारी दी हुई है। तो ये जो रेडियो टेलीस्कोप है तो चीन के गुइझू प्रांत में लगाई गई थी और ये दुनिया की सबसे बड़ी रेडियो टेलीस्कोप है। और इसका जो मकसद है तो वो ब्रह्मांड के सृजन के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा समझ को विकसित करना और साथ ही साथ एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल लाइफ यानी कि बाहर बाहर के ग्रहों में जीवन है कि नहीं उसके बारे में खोजबीन करना उसका प्रमुख मकसद होगा। उससे महत्वपूर्ण बात यहाँ पर लिखा हुआ है कि laser interferometer gravitational wave observatory यानी कि लीगो, जिसने कि अभी बहुत महत्वपूर्ण खोज की थी कि जो भी गुरुत्वाकर्षण तरंगे हैं उनको उसने खोजा था और ये विश्व में पहली बार हुआ था। तो गुरुत्वाकर्षण तरंगों के संबंध में आइंस्टीन ने 1916 में बताया था और उसके 100 साल बाद ये खोज में आई थी। तो इस वजह से ये काफ़ी महत्वपूर्ण थी क्योंकि इससे आइंस्टीन की जो थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी है और उनके जो कुछ सिद्धांत हैं जिनके बारे में अभी तक कोई भी आ, मतलब कि वैज्ञानिक रूप से प्रमाण नहीं मिल पाया था, तो पिछले साल लीगो की ऑब्जर्वेटरी की वजह से मिल गया था क्योंकि उन्होंने कहा था कि ग्रेविटेशनल वेव्स होती हैं जिनके बारे में अभी तक कोई प्रमाण नहीं था। तो सोचिए आइंस्टीन कितना बुद्धिमान रहा होगा कि वो जो सौ साल पहले कहा तो वो अभी जा कर के साबित हो रही है। एक छोटी सी खबर ये है कि astronaut space walk to upgrade station, तो एक जो अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन है यानी जिसे I S S international space station कहते हैं, तो उसमें एक बैटरी बदलने के लिए स्पेस वॉक यानी कि अंतरिक्ष में कुछ चहलकदमी की है कुछ एस्ट्रोनॉट्स यानी कि अंतरिक्ष यात्रियों ने। तो दो अंतरिक्ष यात्री थे तो वो वहाँ पर गए थे और वो जो बैटरी जो की पुरानी बैटरी थी और वो बैटरी निकिल हाइड्रोजन बैटरी थी, तो उसके स्थान पर उन्होंने बदल के लिथियम आयन बैटरी लगा दी। वही लिथियम आयन बैटरी जो कि आपके मोबाइल फ़ोन में लगी होती है, हालाँकि वहाँ पे उसकी पावर ज़्यादा है। तो इस तरह से दोस्तों आज के द हिंदू का हिंदी अनुवाद पूरी तरह से समाप्त होता है। तो आपको ये कैसा लगा आप मुझे बताइएगा। और दोस्तों जो लोग भी नए यूज़र्स हैं तो उनसे मैं एक बार फिर से कहूँगा कि आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि अगर आप सब्सक्राइब करते हैं तो इससे मुझे काफ़ी प्रोत्साहन मिलता है और मैं जो भी वीडियो आपको बनाता हूँ वो आपको बिना कोई सर्च किए बिना कुछ किए आपको सीधे प्राप्त हो जाती हैं। इसलिए दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।